ये कहानी एक कबूतरी की है जो एक जंगल में नदी किनारे कोई पेड़ ढूंढ रही थी जहां पर वह अपना घोंसला बना सके और अंडे दे सके। तभी उसने नदी किनारे एक हरा भरे पेड़ पर अपना घोंसला बनाना शुरू कर दिया, लेकिन जैसे ही वह कुछ तिनके इकट्ठे करती वह पेड़ क्षजोर जोर से अपने शाखाओं को हिलाकर उसके घोंसले को गिरा देता था। कबूतरी ने जाकर पेड़ से कहा कि भारी बारिश का मौसम आने वाला है और मैं अंडे देना चाहती हूँ, तुम मुझे अपनी शाखा पर घोंसला बनाने दो। लेकिन पेड़ ने मना कर दिया। कबूतरी उड़कर थोड़ी दूर ही एक दूसरे पेड़ के पास गई और उसने दूसरे बरगद के पेड़ से पूछा कि क्या मैं आपकी शाखाओं पर घोंसला बना लूं जिसमें मैं अंडे देकर अपने बच्चों को सुरक्षित बड़ा कर सकूं। वह पेड़ सहमत हो गया और उसने कबूतरी को अपनी शाखाओं पर घोंसला बनाने की अनुमति दे दी। तब कबूतरी ने एक एक तिनका इकट्ठा करके उस पेड़ पर बहुत अच्छा घोंसला बना लिया और कुछ ही दिनों में वहां अंडे दिए। कुछ ही दिनों बाद भारी बारिश हुई। तेज प्रवाह और बारिश की वजह से पहला पेड़ जड़ से टूट गया। जब कबूतरी ने ये देखा तो वो पेड़ पास गई और बोली कि तुमने मुझे घोंसला बनाने से इनकार किया था, तुम्हारे अशिष्ट व्यवहार के लिए कुदरत ने तुमको दंडित किया है। लेकिन पेड़ मुस्कुराया और धीरे से उत्तर दिया, प्रिय कबूतरी, मुझे पहले से ही पता था कि मेरी जड़ें कमजोर हो चुकी हैं और इतनी भारी बारिश में मुझे खड़ा रहने में सक्षम नहीं है। मैं आपकी और आपके बच्चों की जान जोखिम में नहीं डालना चाहता था। मुझे खेद है कि मैंने आपको अपनी शाखाओं पर घोंसला बनाने की अनुमति नहीं दी। ये कहते हुए पेड़ बह गया। कबूतरी को उस पेड़ के लिए खेद महसूस हुआ और दुख हुआ कि उसने पेड़ के बारे में कितनी गलत धारणा बना रखी थी, जबकि पेड़ तो उसका भला ही जाता था। ये छोटी सी कहानी हमें सिखाती है कि बिना जाने हमें किसी को आंकना नहीं चाहिए। इसी तरह माता-पिता बच्चों की भलाई के लिए उन्हें कुछ काम करने से मना करते हैं, कठोर हो जाते हैं या डांट देते हैं और बच्चे उनको गलत समझने लगते हैं, जबकि माता-पिता उन्हें सही और गलत के बीच का अंतर समझाना चाहते हैं। अपनी मेहनत, समर्पण से बच्चों के जीवन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। हमें उनको सम्मान और आदर के साथ देखना चाहिए।
क्योंकि वे हमारे।
हमारे जीवन का सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा होते हैं। बहुत बार हमें वो लोग अच्छे लगते हैं जो हमसे मीठी बातें करते हैं, हमारी उन निर्णयों का समर्थन करते हैं जो कि हमारे हक में भी नहीं होते, फिर भी हम उन्हें अपना दोस्त समझने लगते हैं। इसलिए किसी भी बात की गहराई को समझे बिना हमें कोई भी निर्णय नहीं लेना चाहिए और किसी भी इंसान के ऊपरी व्यवहार को देखकर हमें उस इंसान को अपना दोस्त या दुश्मन नहीं समझना चाहिए। इसलिए किसी ने ठीक ही कहा है कि किसी किताब को उसके कवर से मत आंकिए, पहले उसे पढ़िए, समझिए और फिर कोई निर्णय लीजिए। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको अच्छा लगा हो तो कृपया इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिए।